आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं MNS NEWS. आइए देखते हैं आज की खास खबरें। सनकी प्रेमी ने प्रेमिका की गर्दन पर सरेआम किया चाकू से वार। तमिलनाडु के वेल्लोर में प्रेमी ने शक के चलते प्रेमिका को चाकू मारकर मौत के घाट उतार दिया। आरोपी की पहचान बीस वर्षीय सतीश कुमार के रूप में हुई, जो गुपट्टा मोटोर का रहने वाला है। सतीश वेल्लोर के कॉलेज में ऑर्थो टेक्नोलॉजियन की पढ़ाई कर रहा है। वहीं अठारह साल की मृतका यासिनी भी गुपट्टा मोटोर की रहने वाली थी और रानीपेट में मेडिकल की पढ़ाई कर रही थी। बताया जा रहा है कि दोनों के बीच पिछले तीन साल से अफेयर था। सतीश को शक था कि यासिनी किसी और को पसंद करती है। दोनों बुधवार सुबह तिरुमवल्लम बस स्टैंड पर खड़े थे। इसी को लेकर दोनों के बीच बहस शुरू हुई। बहस इस हद तक बढ़ गई कि सतीश ने जेब से छोटा चाकू निकाला और यासिनी की गर्दन पर वार कर दिया। खून से लथपथ यासिनी वहीं गिर गई। इससे पहले कि सतीश वहां से भागता, राहगीरों ने उसे पकड़ लिया। यासिनी को तुरंत अस्पताल पहुंचाया गया। डॉक्टरों ने बताया कि उसकी हालत बेहद गंभीर है, फिलहाल उसका इलाज जारी है। उधर सूचना मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुंची और आरोपी सतीश को गिरफ्तार कर लिया। उससे पूछताछ की जा रही है। इससे पहले त्रिची में ग्यारहवीं कक्षा के छात्र को एक तरफा प्यार में सनकी आशिक ने चाकू से चौदह बार ताबड़तोड़ वार करके घायल कर दिया था। बाद में पुलिस जब आरोपी को तलाशने लगी तो उसका शव रेलवे ट्रैक पर पड़ा मिला। पुलिस ने बताया कि सोलह वर्षीय पीड़ित छात्र अधिकुलम की रहने वाली थी। आरोपी युवक की पहचान केसवन निवासी थोतामेटुपट्टी के रूप में हुई थी। केसवन युवती का कई दिनों से पीछा कर रहा था। एक जून को जब छात्र परीक्षा खत्म होने के बाद घर जा रही थी, तभी केसवन ने उसे रेलवे ओवरपास के नजदीक रोक लिया था।
आरोपी की पहचान बीस वर्षीय सतीश कुमार के रूप में हुई है, जो गुपट्टा मोटोर का रहने वाला है। सतीश बेलोर कॉलेज में ऑर्थो टेक्नीशियन की पढ़ाई कर रहा है। वहीं अठारह साल की मृतका यासीन भी गुपट्टा मोटोर की रहने वाली थी और रानीपेट में मेडिकल की पढ़ाई कर रही थी। बताया जा रहा है कि दोनों के बीच पिछले तीन साल से अफेयर था। सतीश को शक था कि यासीन किसी और को पसंद करती है। दोनों बुधवार सुबह तिरुवलम बस स्टैंड पर खड़े थे। इसी को लेकर दोनों के बीच बहस शुरू हुई। बहस इस कदर तक बढ़ गई कि सतीश ने जेब से छोटा चाकू निकाला और यासीन की गर्दन पर वार कर दिया। खून से लथपथ यासीन वहीं गिर गई। इससे पहले कि सतीश वहां से भागता, राहगीरों ने उसे पकड़ लिया। यासीन को तुरंत अस्पताल पहुंचाया गया। डॉक्टरों ने बताया कि उसकी हालत बेहद गंभीर है, फिलहाल उसका इलाज जारी है। उधर सूचना मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुंची और आरोपी सतीश को गिरफ्तार कर लिया। उससे पूछताछ की जा रही है। इससे पहले त्रिची में ग्यारहवीं कक्षा की छात्रा को एक तरफा प्यार में सनकी आशिक ने चाकू से चौदह बार ताबड़तोड़ वार करके घायल कर दिया था। बाद में पुलिस जब आरोपी को तलाशने लगी तो उसका शव रेलवे ट्रैक पर पड़ा मिला। पुलिस ने बताया कि सोलह वर्षीय पीड़ित छात्रा अथिकुलम की रहने वाली थी। आरोपी युवक की पहचान केसवन निवासी पोथामे टटुपट्टी के रूप में हुई थी। केसवन युवती का कई दिनों से पीछा कर रहा था। एक जून को जब छात्रा परीक्षा खत्म होने के बाद घर जा रही थी, तभी केसवन ने उसे रेलवे ओवरपास के नजदीक रोक लिया।
अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से M N S news T V app download करें। Insta link, Twitter, hike cook, Facebook और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल दर्शकों, वक्त हो चला है एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देश दुनिया की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहे MNS NEWS के साथ। नमस्कार।
ये है MNS NEWS network और आप देख रहे हैं MNS NEWS.